So hello and welcome back to our channel Explore with Zubair. और दोस्तों आज काफ़ी टाइम के बाद मैं यहाँ पे कोई वीडियो यहाँ पे अपलोड की हुई है, मैंने थोड़ा बिजी था। सो, दोस्तों यहाँ पे एक धमाकेदार वीडियोस है। आजकल वैसे भी बहुत ज़्यादा रील्स चल रही हैं यहाँ पे, Instagram रील्स हो या यूट्यूब शॉर्ट्स हो या किसी भी प्लेटफॉर्म पे बात कर लें जहाँ पे भी रील्स बनाते हैं लोग या यूट्यूब वीडियोस बनाते हैं सारी चीज़ें, तो जो भी वीडियोस यहाँ पे बनाते हैं कंटेंट क्रिएटर्स हैं, तो उनके लिए आज ये वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है, क्योंकि उनके लिए मैं एक ये लाया हूँ पूरा पैकेज जो कि digitek की तरफ से आता है, LED ring with all the equipments. बहुत सारी चीज़ें इसके साथ में आ जाती हैं। तो मैं इसमें दिखाऊंगा क्या-क्या हमको चीज़ें मिलती हैं, क्या ये वर्थ है लेना, मैंने कितने में ख़रीदा, आप इसको सस्ते में कैसे ख़रीद सकते हैं। तो सारी बातें करेंगे, स्पेसिफिकेशन से लेके कैसे आप इसको ख़रीद सकते हैं, क्या ये वर्थ है लेना, क्वालिटी कैसी है, सारी बातें करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर मेरे चैनल पर नए आए हैं तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो को अगर पसंद आती है, और चैनल को Subscribe कर दीजिए ताकि ऐसा कंटेंट आपको मिलता रहे। तो दोस्तों without any delay let's get started.
Just wanna group for a bit. Yeah. Ay, look, look.
So दोस्तों ये है हमारे पास digitek की तरफ से आने वाला एलईडी लाइट ring, जिसका मॉडल नंबर है मैं आपको बता दूं डी एल ट्वेल्व सी। आप देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे अमेज़न पे आप सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारे यहाँ पे मिल जाएंगे, लेकिन ये जो मॉडल नंबर है मैंने इसलिए दिखाया है D R L twelve C है ये। और ये इसकी फाइव फीट हाइट है और ये जो एलईडी ring है इसके ये ट्वेल्व इंचेस की है। और इसके अलावा यहाँ पे ये जो एलईडी ring है ये ट्वेंटी फाइव what का यहाँ पे जो आउटपुट है वो देती है। इसके अलावा यहाँ पे जो इसकी क्वालिटी वगैरह है सारी सब कुछ बहुत ही अच्छी लिखी है, हम आगे देखते हैं कि इसकी कैसी है क्वालिटी। इसके अलावा यहाँ पे नीचे दिया गया है कि runs on five watt DC power also, और सा-, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। पीछे भी आप डिटेल देखेंगे तो डायमीटर, वेट, सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं सारी डिटेलिंग में, तो वो आप देख सकते हैं। इसको मैं स्क्रीनशॉट भी दिखा रहा हूँ आपको कि इस एलईडी के बारे में क्या स्पेसिफिकेशन है, तो वो भी आप देख सकते हैं। और इसके अलावा एक और बात कर लूँ, एमआरपी की बात कर लूँ तो यहाँ पे two thousand and ninety five rupees यहाँ पे लिखी हुई है। मैं बताऊँगा आपको वीडियो में कि ये मुझे कितने की मिली है, तो इसको मैं खोल लेता हूँ पहले। सो, दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास हमें ये एक स्टैंड और एक ये हमको यहाँ पे लाइट मिल चुकी है यहाँ पे। तो सबसे पहली चीज़ बता दूं जो कि स्टैंड है काफ़ी यहाँ पे बहुत ही अच्छा मुझे लगा, यहाँ पे काफ़ी ये हैवी है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का मुझे लग रहा है यहाँ पे। तो स्टैंड के मामले में तो मेरा फर्स्ट इंप्रेशन जो स्टैंड के लिए गया है तो वो काफ़ी अच्छा गया है यहाँ पे। और इसको आप जिस एंगल पे चाहें, जितने एंगल पे बैंड कर सकते हैं इसको यहाँ पे, कि आपको जितने भी एंगल पे इस पोजीशन में रखना है या इस पे रखना है जैसे भी, तो आप इसको रख सकते हैं यहाँ पे। इसके अलावा यहाँ पे दोस्तों इस पे फोर माउंटेड दिए गए हैं जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी मुझे यहाँ पे लगी। ऐसा नहीं कि एक बार यूज़ करने के बाद आपका ये ख़राब हो जाए। और इसकी अगर मैं टोटल हाइट आपको दिखाना चाहूँ तो मेरी हाइट फाइव सेवन है और यहाँ पे हमको ये फाइव फीट का पूरा मिल जाता है इसकी लेंथ, जो कि काफ़ी अच्छी है इसकी। और बाकी क्वालिटी की बात कर लूँ तो स्टैंड की क्वालिटी से तो मैं काफ़ी इम्प्रेस हूँ यहाँ पे। और एक चीज़ मैं बिल्कुल श्योर बोलना चाहूँगा कि अगर आप ऐसा स्टैंड बाहर भी लेने जाएँ या ऑनलाइन सिर्फ स्टैंड अकेले अगर आप देखते हैं तो ये आपको almost six seven hundred rupees का मिलेगा, उससे कम का नहीं मिल सकता है। ये ऑफ़र वगैरह की बात कर रहा हूँ, जब आप एक कोई डील ग्रैब करते हैं तब आपको सिक्स सेवन हंड्रेड का मिल पाएगा, क्योंकि बहुत ही हल्के से बेकार से स्टैंड जो मिलते हैं वो आजकल मिलते हैं three hundred four hundred rupees में यहाँ पे। तो इसकी तो बहुत ही अच्छी क्वालिटी है। और ये चीज़ मैं बता दूँ, इस पर आप अच्छे से अच्छा कैमरा, डी एस एल आर सारी चीज़ें इस पर होल्ड कर सकते हैं। अप टू मुझे जहाँ तक लगता है three to four K G weight बहुत ही अच्छे से ये यहाँ पे उसको होल्ड कर लेगा। तो स्टैंड के मामले में यहाँ पे मैं अगर पॉइंट देना चाहूँ तो यहाँ पे मैं टेन आउट ऑफ टेन देना चाहूँगा, नाइन पॉइंट फाइव भी नहीं, टेन आउट ऑफ टेन मुझे बहुत ही अच्छा लगा यहाँ पे क्वालिटी वाइज। और ऐसा भी नहीं लगता मुझे कि यहाँ पे फ्यूचर में कोई इशू आने वाला है, क्योंकि काफ़ी सॉलिड बिल्ड है ये, तो कोई इशू नहीं आने वाला है। तो स्टैंड में तो I am impress. अब हम यहाँ पे लाइट की बात कर लेते हैं। तो ये हमको लाइट मिल जाती है जो कि ऐसी दिखती है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे digitek की ब्रांडिंग दी हुई है। और ये आपका यहाँ पे फ़ोन के लिए दिया हुआ है और ये मूवमेंट के लिए दिया हुआ है कि आपको जिस भी पोजीशन में रखना हो आप रख सकते हैं। आपको इस पोजीशन में रखना है जिस भी पोजीशन में, तो आप रख सकते हैं और अपना शूट कर सकते हैं यहाँ पे। इसके अलावा दोस्तों ये नॉर्मली है, आप इसको एक्सपेंड कर सकते हैं ऐसे, जो भी आपको फ़ोन वोन लगाना है सारी चीज़ें। इसके अलावा अगर मैं स्टैंड में आपको लगा के दिखाना चाहूँ इस पर, तो ये डायरेक्टली यहाँ पे माउंट हो जाता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपनी ring light को यहाँ पे कस लिया है और ये हमारे पास पूरा सेटअप बन चुका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो अभी मैं इसको प्रैक्टिकल भी करके दिखाता हूँ और कितनी लाइट ये प्रोड्यूस करती है वो भी हम दिखाएंगे यहाँ पे आपको। तो सबसे पहले तो ये है कि अगर आपको मोबाइल अपना सेटअप करना है तो आप तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जैसे सपोज़ मैं अपना ये फ़ोन लगा देता हूँ यहाँ पे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये काफ़ी अच्छे से होल्ड करता है और कोई भी इश्यूज़ नहीं आते हैं इसमें, तो होल्डिंग में कोई इशू नहीं है। अब मैं यहाँ पे आपको लाइट के दिखा देता हूँ, यहाँ पे जो भी मोड्स दिए गए हैं, यहाँ पे हमें एक रिमोट कंट्रोल दिया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो इसके थ्रू हम यहाँ पे इसको मैनेज करेंगे इसको। और इसके अलावा हमें हमें यहाँ पे यूएसबी कंट्रोलर मिल जाता है ये, तो अभी हम इसको प्लग इन करेंगे और इसकी लाइट को हम देखते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे हम यहाँ पे रिमोट पे हमको लाइट जल गई है जो कि अभी ऑफ पे है, और इसको हम अभी ऑन, आप देख सकते हैं यहाँ पे कि लाइट कितनी सही आ रही है। मैं आपकी साइड इसको कर देता हूँ और आप इसकी लाइटिंग देख सकते हैं। इसके अलावा ये डाउन करने का है, आपको थोड़ा डाउन करनी है तो उससे आप डाउन कर सकते हैं। ये आपका प्लस करने का है और मैं यहाँ पे मैक्सिमम भी करके दिखाता हूँ आपको।
तो ये मैक्सिमम लाइट हो गई। इसके अलावा ये स्विचिंग है आपकी, तो तीन टाइप के यहाँ पे आपको ये कूल मिल जाता है आपको, ये वार्म मिल जाता है आपको, ये एक्स्ट्रा वार्म मिल जाता है आपको, ये कूल मिल जाता है हमको, ये नॉर्मल हमारा। तो यहाँ पे काफ़ी हमें मोड्स मिल जाते हैं। तो दोस्तों आप इसकी देख सकते हैं लाइटिंग वगैरह सारी सब कुछ। और अगर बिल्ड क्वालिटी की भी बात करूँ मैं तो मुझे काफ़ी सही लगी स्टैंड की तो बहुत अच्छी लगी, टेन आउट ऑफ़ टेन मैंने दिया हुआ था। और यहाँ पे लाइटिंग की जो है वो मैं देना चाहूँगा एट पे, क्योंकि अगर आप पास से करना चाहते हैं तो अगर आप देख सकते हैं मैंने ये लाइटिंग अपनी साइड लगाई हुई है। और अगर आपको कुछ फ़र्क मिल रहा है पहले की जो मेरी शूट हो रही थी वीडियो और अब की जो शूट हो रही है, तो उससे अगर आपको डिफरेंस लग रहा है तो ज़रूर ये बिल्कुल इम्पैक्ट आप यहाँ पे अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि इसकी कितनी लाइटिंग है, कितनी। सो, दोस्तों यहाँ पे अभी मैं जो हमारी ring light है उसको लगा के यहाँ पे शूट कर रहा हूँ और जो पहले शूट हो रही थी वो नॉर्मल लाइटिंग्स में ही शूट हो रही थी, जो भी रूम की लाइटिंग थी उस पर। तो अगर आपको यहाँ पे कुछ डिफरेंस क्रिएट हो रहा है, डिफरेंस देखने को मिल रहा है तो ज़रूर ये इफ़ेक्टिव है। बाकी मैं एक चीज़ सजेस्ट करना चाहूँगा कि आप इसको सिक्स सेवन हंड्रेड रुपीज़ में स्टैंड ख़रीद लें, जो कि आपको बहुत अच्छा सा स्टैंड मिल जाएगा। उसके अलावा अगर आप ये 12 इंचेस की जगह अगर 18 इंचेस वाली जो 40 वॉट की आती है अगर आप वो लेंगे तो वो कुछ ज़्यादा इफेक्टिव होगी, ज़्यादा यहाँ पे एक इफ़ेक्ट डालेगी। बाकी अगर आप एक स्टार्टिंग क्रिएटर हैं और आपको उतना बजट नहीं है तो मुझे लगता है कि ये डील आपके लिए बहुत सही रहेगी, कॉम्बिनेशन आपके लिए। और एक चीज़ और बता दूँ मैं, इस पर आपको जो अभी अमेज़ॉन की रिपब्लिक डे सेल चल रही है तो उसके अंदर आपको ये विद ऑफर्स के साथ में सारी चीज़ के साथ में मुझे ये एलेवन हंड्रेड रुपीज़ की मिली हुई है ऑफर्स वगैरह के साथ में। जनरली इसका प्राइस फोर्टीन नाइन्टी नाइन रहता है अमेज़ॉन में और इसके बहुत सारे मॉडल हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो स्पेसिफिकली मैंने आपको मॉडल भी दिखाया था स्टार्टिंग वीडियो में कि ये कौन सा मॉडल है। और इसके अलावा आपको इसमें बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं कि आपको विद स्टैंड लेना है, विदाउट स्टैंड लेना है, सिर्फ लाइट लेनी है। अगर सिर्फ लाइट लेनी है तो आपको 12 इंचेस में लेनी है या आपको 18 इंचेस में लेनी है या 14 इंचेस में लेनी है, तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पे। इसके अलावा आर जी बी लाइट भी आती है, लाइक इसमें तीन चार मोड हैं, कूल, वार्म, जैसे मैं अभी चेंज करके आपको दिखाता हूँ कि आप देख सकते हैं अभी ये वार्म मोड में हो गया, आपको एक अलग वीडियो पे फील देखने को मिल रहा होगा। इसके अलावा अब ये कूल मोड में हो गया, आपको दिख रहा होगा फील। इसके अलावा ये अब थोड़ा सा नॉर्मल में हो गया। तो यहाँ पे हमें तीन मोड देखने को मिल जाते हैं यहाँ पे, वार्म, कूल और ये नॉर्मल जो हमारा होता है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं अपना यहाँ पे फाइनल कंक्लूज़न देना चाहूँ तो मैं ये बोलूँगा कि मुझे इस प्राइस रेंज के हिसाब से, और अगर आप स्टार्टिंग नेक क्रिएटर हैं यहाँ पे तो बहुत ही सही डील है एलेवन हंड्रेड रुपीज़ में अगर आप वो सारे ऑफर्स अवेल कर पाते हैं, और नहीं भी कर पाते हैं तो फोर्टीन हंड्रेड रुपीज़ में ये बहुत ही अच्छी डील है, आप अमेज़ॉन से जाके ग्रैब कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं इसकी बाइंग लिंक दे दूंगा, आप ज़रूर जाके चेकआउट कर लें। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो, I hope आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कर दें वीडियो को और चैनल को ज़रूर Subscribe कर दें। और जिस दोस्त को भी ज़रूरत हो एलईडी लाइट ring खरीदने की, जो भी कंटेंट क्रिएटर हो, जो भी रील्स वगैरह बनाते हो, तो उन तक ज़रूर शेयर करें ताकि वो सही चीज़ खरीद पाएँ सही पैसे में। तो दोस्तों thanks for watching, catch you in the next later.
The group for a bit.